पहले जानते हैं अपनी पहली तीन राशी यानि कि मेश व्रश मिथुन का देनिक राशिपल मेश राशी, व्यापार में बहुत सोच कर आपको इन्वेस्ट करना है थोड़ा नुकसान की संभावना है, सला लेकर ही करिएगा बड़े भुजर्गों का रेस्पेक्ट करें, सम्मान करें और जरूरत पढ़ने पर आप अपने मित्र की मदद जरूर करें तो उससे आपको मदद भी मिलेगी यानि कि मित्रों के लिए हमेशा आपको तत पर रहना है शुबरंग होगा आपके लिए कथाई और पीले चंदन का तिलक जरूर करें अगली राशी की बात करते हैं मित्रों, व्रशब राशी नौकरी में उतार चड़ाव से आपको नुकसान होगा अपने बड़े भुजर्गों की सला आप जरूर लीजिएगा आज के दिन देवी दुरगा की उपासना अमरितमई चमतकारिक जरूर रहेगी आज के लिए शुबरंग होगा हरा और उपाय क्या करना है आज के दिन किसी जरूरतमन व्यक्ति या महिला को आप कच्चे दूद का दान जरूर करें अगली राशी, भुद्परधान राशी, मिथुन राशी आज पारिवारिक परेशानियां आपकी खत्म होंगी जो बहुत समय से चल रही थी नया वाहन खरीदने का योग आज दिखाई दे रहा है महत्वपुन कारे में आपको सफलता मिलेगी शुबरंग होगा आपके लिए गुलाबी और आज उपाय के तौर पर थोड़े से लाल फला परचेस करिए खरीदिये और किसी जरूत मन्द व्यक्ति को दान करतीजिए करक राशी, चंदरपरधान ये राशी होती है मित्रो सेहत में सुधार थोड़ा धीरे-धीरे होगा पढ़ाई में कोई भी लापरवाही आज बिल्कुल नहीं करनी है परिवार में खुशी का फूर्ण माहोल बना रहेगा शुबरंग होगा आपके लिए पीला और उपाय क्या करें चावल का दान कर दीजिए तो दिन सर्वत्तम रहेगा अगली राशी है, सिंग राशी रुके उए धनकी आपको आज प्राप्ती होगी शेयर मार्केट में निवेश बिल्कुल ना करें वरना आपका पैसा डूप सकता है परिवार में मांगली कारेकरम होंगे शुबरंग होगा आज के लिए कथई और उपाय क्या करना है किसी जरूरतमन्द व्यक्ति को गेहुंगुड का दान कर दीजिए तो दिन सर्वत्तम रहेगा मित्रो अगली राशी आती है कन्या राशी नौकरी में आज सफलता मिलने का प्रबल योग बना हुआ है आज मकान खरीद भी सकते हैं बड़ा प्रबल योग है जरूरतमन्द बच्चों की मदद कर दीजिए कुछ कपड़े दान करके कुछ उने स्टेशनरी डोनेट करके आप दान करिए शुपरंग होगा आज के लिए नारंगी और उपाय क्या करना है जीव जन्तूओं की सेवा आज जरूर करनी है तो लाराशी विवात है होने का योग बना हुआ है किसी भी काम में कोई लापरवाही ना करें तो बेतर है अपना भेद किसी को मत दीजिएगा वरना नुकसान में आ जाएंगे शुपरंग होगा आप के लिए मरून और उपाय क्या करें किसी कन्या के विभा में कुछ मदद कर दीजिए कुछ वस्त्र दे दीजिए कपड़े दे दीजिए कुछ पैसे दे दीजिए तो दिन सर्वत्तम होगा अगली राशी विरिश्चिक राशी संपत्ती के मामले आज उलज सकते हैं नौकरी में परिवर्तन का योग है अपने खर्चों पर रोक लगाएं और शुबरंग होगा आज की लिए लाल शहद का सेवन आप आज जरूर करिएगा तो दिन सर्वत्तम रहेगा धनौराशी की बात करते हैं देखे आज काम का दबाव पहले से कम हो जाएगा यानि कि मेंटल स्ट्रेस पहले से कम होगा लेकिन अपने संबंदों में कोई दरार ना आने दे छोटी आत्रा का योग बना हुआ है शुबरंग होगा आज के लिए जामुनी और आज हल्दी कतिलक करके ही घर से बाहर निकलिएगा तो दिन सर्वत्तम होगा मकर राशी दोपहर तक जरूरी काम आपका बन जाएगा निश्शिंत रहिए उधार दिया धन आज वापिस मिलने का भी योग है आज संतान प्राप्ती का उत्तम योग भी दिखाई दे रहा है शुबरंग होगा आपके लिए हरा और उपाई क्या करें आज गो माता की सेवा करने है गाई की सेवा में लग जाएए आपका दिन हर तरीके से लाब प्रत रहेगा कुम्बराशी की चर्चा करते हैं मित्रों आज आपको जो बड़े समय से इंतिजार था जी हाँ आज मन चाहा आपका ट्रांसफर इस्थान अंतरन हो सकता है मन चाहा इस्थान परिवर्तन होगा मित्र के साथ कहीं घूमने जाएंगे परिवार में समय जरूर बिताएं तो परिवार के और आपके दोनों के लिए अच्छा होगा शुबरंग है आज के लिए गुलाबी और उपाय क्या करना है आज थोड़ी सी हरी दूरवा भगवान गनेश को अर्पित कर दीजिए या फिर थोड़ी हरी घास आप गाए को खिला दीजिए ये छोटा सा उपाय आपके कारे को बनाएगा मीन राशी आलस से त्याग दें तो आपके लिए बेहतर है दोपहर बाद आप अपना कारे कर सकते हैं उसमें सफलता का योग है लेकिन आज किसी से मित्रता नहीं करनी है दूर रहिएगा थुड़ाच शुबरंग है आपके लिए नारंगी आज के दिन चने की दाल का दान सर्वोत्तम होगा